विलासपूर्म परप्रों के साथ बलुटिंट की 36 गड के बिलासपूर से खबर मिल रही है मस्तूरी के मानी कच्चवरी में गोली कार्ण के मामले में बंसल निमश गोली चलाने के घटना का ऑडिया जो आडियो है वो बंसल निमश तक पहुझा है बंसल नियूज के हाथ वो आडियो लगा है जो गोली जलाने की घटना का है सिर्फ एक गुठके के पैसों को लेकर विवाद हुआ था बंसल नियूज हाला कि इस वाइरल आडियो की सत्यता की पुष्टी नहीं करता लेकिन बंसल नीउस के हाथ वो आडियो लगा है इस पूरे मामले में जिस तरह विवाद हुआ सिर्फ एक गुठके के पीछे कुछ पैसों को लेकर ये पूरा विवाद हुआ था बता दें आपको बिलासपुर में बीती रात अनीश नाम के एक शक्स की हत्या कर दी गई महज 17 साल के अनीश के पेट में गोली मारी गई जिससे उसकी मौत हो गई मामला पचपेडी ठाने के मानी कचारी गाउं का है अनीश की दुकान से रात आट बजे गुठकार सिगरेट लेने के बाद भुपेंद्र पोर्ते और नंद किशुर साहु नाम के दो शक्स बिना पैसे चुकाए जाने लगे पैसे मांगने पर उन्होंने नाकेवल अनीश को बुरी तरह से पीटा बलकि उसे गोली मार कर फरार हो गए घायल अनीश को अस्पताल लिजाने पर मृत घुश्रित कर दिया गया इसमें परिवार वालों ने पूरे घटना करम को देखा था और उनके ही बयान के आधार पर एक इसमें प्रतंडिश्रिया जो एफायर पंजीवत की गई थी मस्तूरी सीची तक पहुंचते तक युवक्की मृत्यू हो गई थी आज इसका पी-एम कराया गया है और उसके बाद बॉडी का कफन दफन किया गया है पुलिस सभी प्रकार से जो फरार आरोपी हैं उनकी तलाश कर रही है हम रुक करेंगे संबाद आता उमेश का फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़ गाएं उमेश पुलिस का भी फिलाल क्या कहना इस पूरे मामले में तेखें यह जो गड़ना हुई है वाकई में बहुत ही वहां के लोगों के लिए देशत का मखाल है इस गड़ना के बास से पुलिस फिलाल दोनों आरोपियों की तलास में जुड़ गई है और बहुत जल्द वो दोनों आरोपी पुलिस के ग्रेप से में होंगे लेकिन एक चीज यहां भी सामने निकल कर आ रहा है कि जिस तरीके से एक आउडियो वीडियो जो सामने आया है हाला कि वो इस पर स्ट्रूप से दिखाई नहीं दे रहा है जिसमें साब तोर पे जगडे को लेकर विवाद चल रहा था उसका पूरा आडियो वीडियो सामने आया है उसके साथ ही गोली चलने की जो आवाज है उस आडियो और वीडियो में दिखाई और तुनाई दे रहा है तो निश्ची तरूप से एक गंभिर मामला पूरे लोग जो है सक्ते पे हैं हाला कि पुलिस दोनों आरोपियों को जल्द गिरफ्तार करने की बात करें दिखाई शुक्रिया जानकारी पहुंचाने के लिए उमेश इस खबर पर